देखो, न्यूज तो आप सबने फॉलो की होगी कि Donald Trump पर दोबारा एक सेकेंड assassination attempt हुआ है। अब इसकी सारी डिटेल्स 58 इयर्स के एक आदमी ने किया। वो यहाँ जब गोल्फ कोर्स में Donald Trump अपने फ्लोरिडा की तरफ गोल्फ खेल रहे थे तो वो घास में छुपा हुआ था, फिर सीक्रेट सर्विस उसके पीछे भागी, फिर वो पकड़ा गया। यहाँ आपको इससे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है प्रोफाइल समझना। वो जो आदमी था उसका प्रोफाइल क्या था? He was a pro Ukraine supporter, ठीक है। यूक्रेन वॉर में ये आदमी बोल रहा था कि यूक्रेन वॉर चलता रहना चाहिए और Ukraine should continuously fight for its independence. वो 3000 अफगान सोल्जर्स को रिक्रूट करने की बात को एडमिट करता है कि मैंने इतने सोल्जर्स को रिक्रूट करने की कोशिश की जिनके पास पासपोर्ट हो, जिनको मैं यूक्रेन में लड़ाई के लिए भेज सकूं, खुद मैं यूक्रेन गया भी हूं सॉलिडारिटी एंड सपोर्ट के लिए, ठीक है। मतलब ये चाहते थे कि trump असैसिनेट हो सो that Ukraine war को रोकने की बात ही खत्म हो जाए और कंटिन्यूअसली वॉर चलता रहे, ठीक है। ये एक एजेंडा था। अब trump पर ये जो assassination attempt हुआ ये सक्सेसफुल नहीं हुआ है and here lies a positive for India. तो इसको हम पूरा डिटेल में स्टडी करेंगे। इसके पहले हमें यूएस को बोलना चाहिए we are watching you very carefully, क्योंकि आपकी डेमोक्रेसी अच्छी हालत में तो दिखाई नहीं दे रही है। आपके यहाँ पर हर कोई एक दूसरे की गर्दन काटने पर ही लगा हुआ है। बच्चे के पास बंदूक होती है, जाके स्कूल में शूटिंग कर देता है। किसी सिरफिरे आदमी के पास बंदूक होती है, क्लब में जाके शूटिंग कर देता है। प्रेसिडेंट पर दो assassination attempt कर चुके हैं लोग, ठीक है। लेकिन चलिए आगे, लेट्स मूव फॉरवर्ड। और इन सबके पहले आपके लिए एक इंपॉर्टेंट अनाउंसमेंट, पटना सेंटर में यूपीएससी और बीपीएससी की तैयारी के लिए नया सेंटर ओपन हुआ है। यहाँ आपको पूरी कॉम्प्रिहेंसिव गाइडेंस अवेल हो जाएगी, तो आप इसको चेकआउट कर सकते हो। अगर आप बिहार में रहते हो सेंटर को जरूर विजिट कीजिएगा। इसी के साथ साथ करोल बाग में इंग्लिश मीडियम की फाउंडेशन की बैच चलती है, मुखर्जी नगर में हिंदी मीडियम की चलती है और Prayagraj में इंग्लिश प्लस हिंदी मीडियम की बैच चलती है, right. This is not just foundation, this is a comprehensive course. इसमें आपको CSAT, current affairs, essay, mentorship, guidance, educators के साथ इंटरेक्शन सब कुछ अवेल हो जाएगा। लेकिन बेस्ट ये है कि आप सेंटर खुद विजिट करो और वहां पर जाकर बातचीत करो, सो that आपके लिए अगले साल का एक स्टडी प्लान भी डेवलप हो जाए अभी से, राइट। और ऐसे इंक्वायर करना हो तो डिस्क्रिप्शन में लिंक है, लिंक पे क्लिक कर सकते हो। Unacademy ऐप है, अगेन करंट अफेयर्स या फिर लेटेस्ट अपडेट्स चाहिए तो इसके बारे में भी डिस्क्रिप्शन में लिंक है, उसको क्लिक कर लेना। ऑल राइट, अब चलते हैं आगे की तरफ। और मेरे बारे में जानना हो तो this is slide brief about me, और ये मेरा टेलीग्राम चैनल का क्यूआर स्कैन कर लोगे तो अच्छा आपको मेरे जो लेटेस्ट लेक्चर्स हैं उनके बारे में पता चल जाएगा। अब आते हैं आगे की तरफ। देखिए यहाँ पर एक बहुत ही बड़ा डीप स्टेट है यूएस में जो चाहता था कि trump पावर में ना आए और trump हार जाए। ये आखिर ऐसा क्यों चाहेंगे? क्योंकि इनके फाइनेंशियल इंटरेस्ट डायरेक्टली इन्वॉल्व है। अभी तक यूक्रेन में यूएस डॉलर सिक्सटी बिलियन के आसपास का फंड फूक चुका है। किसको देता है ये? वेपन्स वगैरह सारी टाइप के असिस्टेंस। वेपन्स कौन बनाएगा? Companies, Lockheed Martin, Raytheon.
और फिर क्या होगा, इनका प्रॉफिट, मुनाफा कमाएंगे। ऐसे ही आप अफगानिस्तान में 20 साल लगे अफगानिस्तान से यूएस को विड्रॉ करने में, तब तक डॉलर टू ट्रिलियन डॉलर से ज्यादा का ये एक्सपेंस कर चुके थे, खर्चा वहां पे कर चुके थे। किसकी पॉकेट में गया? Military companies, again profit making. इसलिए 20 साल ये एडमिट करने में लग गए कि यूएस के फेवर में नहीं है अफगानिस्तान में रहना, ठीक है। तो चाहे यूएस के जियोपॉलिटिकल इंटरेस्ट बाहर में जाए, चाहे उन पर इंपैक्ट हो रहा हो, लेकिन ये कंपनीज हमेशा ये लॉबी करेंगी कांग्रेसमैन को कि आप प्रेजेंस कंटिन्यूड रखो, फायदा जरूर होगा, यूएस जरूर जीतेगा। अब that's why ये कांग्रेसमैन फेवर में रहेंगे। एंड मोस्ट इसमें देखा जाता है डेमोक्रेट्स काफी फेवर में रहते हैं कि ये वॉर जो है वो खत्म ही ना हो, ठीक है, यूएस कंटिन्यूसली एंगेज करे, और उसका बहाना क्या होता है, डेमोक्रेसी एंड ह्यूमन राइट्स, ठीक है। ये सबसे बड़ा बहाना होता है कि डेमोक्रेसी इंपैक्ट हो रही है, ह्यूमन राइट्स इंपैक्ट हो रही है, इसलिए डटे रहो वॉर में, लड़ते रहो, राइट। अब इससे होता क्या है, देखो अभी जितने कन्फ्लिक्ट्स चल रहे हैं दुनिया में, यूएस दो मेजर कन्फ्लिक्ट्स में बहुत ही ज्यादा इन्वॉल्व है। One is Ukraine war right since 2022 and next is अपना इसराइल हमास वाला वॉर 2023 से, ठीक है। अब जैसे यूएस हटा था मेजर वॉर से, जैसे इराक सीरिया से हटने लगा था ट्रंप के टाइम पर, फिर 2021 में अफगानिस्तान से भी फुल एंड फाइनल हो गया। तो चाइना को सडनली डर लग गया था उस टाइम, क्योंकि ट्रंप के टाइम पर चाइना के ऊपर बड़े सैंक्शंस आने लग गए थे। US and Republicans under leadership of Trump, they recognise that China is the major problem here, right. तो चाइना पर फोकस करो, सैंक्शंस लगाओ, ताइवान को सपोर्ट करो, इंडिया को ज्यादा से ज्यादा सपोर्ट करो, पाकिस्तान को कंट्रोल में रखो, राइट। इंडो पैसिफिक पर फोकस करो, क्वाड का फॉर्मेशन करो, ऑल ऑफ दैट। अब यहां चाइना को होती है प्रॉब्लम, तो ये चाहते हैं कि ये यहां पर जो एंगेजमेंट्स हैं यूएस की वो बनी रहे। तो डीप स्टेट चाहता है कि यूएस एंगेज रहे दोनों वॉर्स में ताकि इनका प्रॉफिट हो, चाइना चाहता है कि ये दोनों वॉर्स में एंगेज रहे, ठीक है। और ट्रंप ये नहीं चाहते, ट्रंप साफ साफ ये बोलते हैं कि देखो पुतिन मेरा दोस्त है वगैरह वगैरह, और यूक्रेन वॉर यूएस के काम का है ही नहीं, चाइना हमारे लिए मेजर फोकस एरिया है, तो मैं अगर आऊंगा तो मैं यहां से हट जाऊंगा, ठीक है। एक तो ये मोटिवेशन हो सकता है assassination attempt का। ये आप देख रहे हो, ये कुछ डिटेल्स हैं, फैक्चुअल डिटेल्स कि कैसे कैसे फंड किया जाता है वॉर्स को और कैसे वर्ल्ड की यूएस की जो टॉप फाइव कंपनीज हैं, ये डिफेंस कॉन्ट्रैक्टर्स हैं, लॉकहीड मार्टिन, रेथॉन, एनजी, बोइंग और जनरल डायनामिक्स, इनको सबसे ज्यादा बेनिफिट होता है, right. Now this is all related to a broader alliance. देखो ये नाइनटीन नाइंटीज़ में एक ब्रॉडर अलायंस बनने लगता है जिसमें लेफ्ट इन्वॉल्व है, चाइना इन्वॉल्व है, मुस्लिम भी इन्वॉल्व है। आपको याद होगा नाइंटीज़ में एंड ऑफ हिस्ट्री नाम की एक बात कही गई थी कि यूएस अब जीत गया है रशिया से, सोवियत यूनियन तो हट गया, रशिया लेसर पावर है तो यूएस जीत गया कोल्ड वॉर को, तो मतलब एंड ऑफ हिस्ट्री, इतिहास खत्म हो गया, US emerge the winner in this historical struggle, ठीक है। अब इसके खिलाफ एक और कॉन्सेप्ट आया था क्लैश ऑफ सिविलाइजेशंस का, कि अब यूएस यहां पर जीत तो गया, सोवियत यूनियन हट गया, लेकिन जब सोवियत यूनियन का अम्ब्रेला हटा तो अलग-अलग सिविलाइजेशंस आपस में क्लैश करने लग गए। तभी आप देखो ये वही टाइम पीरियड है जब टेररिज्म दुनिया में सबसे ज्यादा बढ़ रहा था, ठीक है, इस्लामिक टेररिज्म।
अब इसके बाद क्या होता है, इसके बाद अलग-अलग सिविलाइजेशंस आपस में छोटी-छोटी लड़ने लग जाएंगे, अर्मेनिया अजरबैजान वॉर होगा, ये वॉर होगा, वो वॉर होगा, राइट। और यहाँ कुछ मेजर प्लेयर्स निकल के आएंगे जो 1990s में ये ग्लोबल गवर्नेंस का एक डॉक्यूमेंट, एक रिपोर्ट बनाएंगे, ठीक है। इन पर शक किया जाता है कि ये पूरा एक सिंगल अलायंस है। इसमें लेफ्ट है, लेफ्ट क्यों है? क्योंकि लेफ्ट को फंडिंग यहाँ से मिलती है, लेफ्ट को सपोर्ट यहाँ से मिलता है, जैसे यूएस के डेमोक्रेट्स, ठीक है। चाइनीज है क्योंकि चाइनीज चाहते हैं कि ये Islamic civilization, again Chinese Pakistan nexus, ये इस्लामिक सिविलाइजेशन के साथ मिलकर अनरेस्ट और इंस्टेबिलिटी ज़्यादा ज़्यादा क्रिएट करें, जिससे यूएस का ध्यान इनके ऊपर नहीं जाएगा and they will keep on rising, they will keep a developed power, they will betray the US, they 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 leave behind the US and they will rise, ठीक है। और ये कोशिशें की जाती है डेमोक्रेटिक कंट्रीज में, जैसे वेस्ट की कंट्रीज हुआ। आपको क्या लगता है अमेरिका से जितने यहाँ पर ये इस, इस रूट से जो इलीगल इमिग्रेशन होता है मेक्सिको से, क्या ये सारे हिस्पैनिक्स लोग होते हैं? मुस्लिम इमिग्रेंट्स भी होते हैं बहुत सारे। मिडिल ईस्ट से बहुत सारा इमिग्रेशन यूरोप में हुआ, जिसने आज यूरोप का जो पूरा कैरेक्टर है वही चेंज करके रख दिया। Now this is not just about a particular religion, this is not about Islam. I hope you understand the difference between Islam and Islamism, right? So I am not saying I am not secular, but एक डिफरेंस है पॉलिटिकल आइडियोलॉजी की तरह जब आप किसी को यूज करते हो उसकी बात हो रही है यहाँ पे, राइट? तो ये फंडिंग होती है और ये कभी नहीं चाहेंगे कि यूएस में Donald Trump दोबारा पावर में आए, क्योंकि जब Donald Trump पावर में आया था, ये देखो national security doctrine Donald Trump का 2017 का, इसमें पाकिस्तान को as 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 a supporter of terrorism साफ साफ बता रखा था। ये आप टेक्स्ट देखो यहाँ पर, Pakistan take decisive actions against militant and terrorist groups operating from its soil, मतलब मान रहे हैं कि पाकिस्तान इज एन एग्रेसर। इसी सेम पॉलिसी में इन्होंने चाइना को एक मेजर एग्रेसिव की तरह बताया था, मेजर एग्रेसर की तरह बताया था, राइट। तो अब जब Donald Trump दोबारा आएगा तो दोबारा वही पॉलिसी अलाइनमेंट होगा अगेंस्ट द एलसीएम, और इससे india के जो फ्रिक्शंस हैं यूएस के साथ वो सारे सॉल्व हो जाएंगे। सबसे पहले अगर यूएस यहाँ यूक्रेन वॉर से हटता है तो ये india के लिए बहुत अच्छी सिचुएशन रहेगी। क्यों? क्योंकि यूक्रेन वॉर से india एक टाइट फिक्स में पड़ गया। ये लोग प्रेशर करते हैं हमको कि आप रशिया से तेल मत खरीदो, डिफेंस वेपन्स मत खरीदो, अब रशिया इतना इंपॉर्टेंट है क्यों ना खरीदे भाई साहब, राइट। इन्होंने सैंक्शन लगाए तो रशिया और चाइना साथ में आने लग गए। जब पुतिन इन्वेड करने वाला था यूक्रेन में तो उसके जस्ट एक दिन पहले ये चाइना में थे, चाइनीज को पता था कि ये इन्वेजन होने वाला है, ठीक है। तो ये अलायंस सॉर्ट ऑफ ब्रेक हो जाएगा जब रशिया की नीड खत्म हो जाएगी। एक बार ये विड्रॉ कर गए अंडर दी trump, तो यहाँ जितने डिफरेंसेस हैं यूएस और india के बीच में, जैसे यूएस के डेमोक्रेट्स क्या बोलते हैं डेमोक्रेसी प्रमोशन india में, ठीक है, वो सारे स्टेटमेंट्स खत्म हो जाएंगे, तो india भी काउंटर स्टेटमेंट्स यूएस के लिए बोलने कम लग जाएगा। और जब ये सब होगा तो यूएस india के फ्रिक्शंस कम होंगे। खालिस्तानी मुद्दे से रिपब्लिकन्स को ज़्यादा कुछ मतलब है नहीं, ठीक है, क्योंकि रिपब्लिकन्स अगेन ये जो खालिस्तानी है ये लेफ्ट का सपोर्ट लेते हैं और लेफ्ट का जो अलाइनमेंट है वो डेमोक्रेट्स के साथ है। आपने अभी एक न्यूज़ सुनी होगी, कुछ कुछ दिन पहले राहुल गांधी गए थे इलान ओमर के पास, ठीक है, इलान ओमर से मिलके आए थे यूएस में। वैसे तो यूएस में गए और सिखों पर स्टेटमेंट दिए, खालिस्तानी पर स्टेटमेंट दिए और इनसे भी मिलके आए। She is a woman of Somalian origin, जिनका कहा जाता है कि इन्होंने अपने सगे भाई से शादी की थी ताकि अपने भाई को यूएस में रख सके अपने साथ में, राइट। और ये बात कुछ कुछ लोगों ने मानी भी है फिर सोमालिया से, लोकल प्रीस्ट वगैरह ने भी। मतलब ये एक पूरा एक, एक आप देखो एलसीएम एक पूरा एक अलायंस है, एक ग्रुप है, ठीक है, जो अपने खुद के एजेंडा के हिसाब से काम करता है। और इनकी पावर आज के टाइम पीरियड में यूएस यूरोप में होना बहुत कम ज़रूरी है ताकि ये ज़्यादा से ज़्यादा इंडिया की तरफ आ जाए। ट्रंप के पहले कोई भी ऐसा प्रेसिडेंट नहीं था जो पाकिस्तान को इतना स्ट्रांगली रिबक करे on its on its creating instabilities in South Asia, in Afghanistan. Trump अकेला था जो बोला था कि पाकिस्तान ने हमारे साथ डबल गेम खेला है, जो सबको पता है कि खेल रहा है, लेकिन कोई यूएस का पॉलिटिशियन इस पर अग्री नहीं करता। क्यों? क्योंकि सबको फंडिंग मिल रही होती है, लॉबिंग हो रही होती है, किसी का चाइना के ऊपर ध्यान नहीं है, सबको यह है कि अच्छा अफगानिस्तान में वॉर चल रहा है, सब उससे प्रॉफिट मेकिंग कर रहे हैं, ठीक है। तो यूएस ने आकर ये सबसे पहले नेक्सस तोड़ा था, ट्रंप ने आकर यूएस में। तो बाकी आपको क्या लगता है? वैसे तो ट्रंप के आने से आ, हम इतना सब कुछ इसलिए डिस्कस कर रहे हैं क्योंकि ट्रंप के असैसिनेशन से उनकी रेटिंग्स बढ़ सकती है बेसिक सेंस में, और जब रेटिंग्स बढ़ेंगी तो ऐसा एक्सपेक्टेड है कि उससे ये प्रेसिडेंट बन जाए शायद, और उससे इंडिया को ये सारे बेनिफिट्स हो जाए जब रिपब्लिकन्स पावर में है, ठीक है। एंड इसके अलावा वैसे अगर ट्रंप पाते हैं तो एक और चीज़ होगी, दैट विल बी ट्रेड में फ्रिक्शंस और ज़्यादा बढ़ेंगे। जैसे ट्रंप के टाइम पर इन्होंने चाइना पर ट्रेड वॉर डिक्लेयर किया, टैरिफ्स लगाए, लेकिन इंडिया पर भी टैरिफ्स लगाए, लेकिन फिर इंडिया के पास भी उल्टे लेवरेजेस हैं। कौन कौन से? जैसे हम भी इनके Agriculture प्रोडक्ट्स पे टैरिफ लगा देंगे, ठीक है। तो वो छो-, छोटा मोटा टिट फॉर टैट है, जिसको again you have to choose the person who is a lesser evil for you, right. तो इस कॉन्टेक्स्ट में पूरा मैंने डिस्कस किया। बाकी आपको क्या लगता है जरूर बताइए कमेंट में। Like share subscribe, thank you.